Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए SHARE MARKET की आठ बड़ी खबरें कल की डेट यानी कि 18 मई 2020 के लिए MARKET को जो हिला सकती है, पूरा हिलाने का दम रखती हैं, ऐसी ये आठ बड़ी खबरें हैं। जरा देखिए एक एक करके इनका खबरों को। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो membership ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। सीधे लेके चलता हूं आपको इन आठ बड़ी खबरों के ऊपर। सबसे बड़ी खबर, सबसे इंपॉर्टेंट खबर जो है वो है लॉकडाउन की। लॉकडाउन 4.0 यानी कि एक्सटेंड हुआ है थर्टी फर्स्ट मई तक। अब आप कहोगे यार इससे क्या मतलब इससे क्या MARKET पे असर पड़ेगा? देखिए लॉकडाउन एज यूजुअल एक्सटेंड होना था, सबको ही पता था, MARKET को भी ये पता था, बट इस लॉकडाउन में काफ़ी चीज़ों को यहाँ पे छूट दी गई है और स्टेट गवर्नमेंट्स को अलग से यहाँ पे कंट्रोल दिया गया है ताकि वो कुछ एक्टिविटीज़ को अपने एंड पे स्टार्ट कर पाएँ। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये चीज़। आपको लग रहा होगा हाँ MARKET के लिए थोड़ा सा पॉजिटिव है जो छूट दी गई है, बट ओवरऑल अगर देखा जाए तो लॉकडाउन का एक्सटेंशन जो हुआ है, बहुत सारी चीज़ें जैसे कि आपकी फ्लाइट्स हैं, ट्रेन्स ऑलरेडी 30 जून तक बंद हैं, तो इन शेयर्स को, इन सेक्टर्स को यहाँ पे असर देखने को मिलेगा। और उसके अलावा भी जैसे कि आपके पीवीआर, सिनेमा हॉल सारे बंद ही हैं अभी तक, और उनका तो एक्सटेंशन मुझे लग रहा है कि जून से भी बियॉन्ड जा सकता है, तो उन शेयर्स पे आपको असर देखने को मिलेगा। पहली ये बड़ी खबर थी लॉकडाउन की। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर के ऊपर चलते हैं जो है यूएस MARKET का। यूएस MARKET की अगर मैं देखूं यहाँ पे डिटेल, तो फ्राइडे को यहाँ पे लॉस्ट ग्राउंड के बाद जो रिकवरी देखने को मिली है वो पॉजिटिव संकेत देती है MARKET की तरफ। अब आप कहोगे कौन सी रिकवरी जो देखने को मिली है यूएस MARKET में, जरा देख के उसको देखते हैं डिटेल में, समझने की कोशिश करते हैं। देखिए यूएस MARKET आप देख सकते हो कि फ्राइडे को डाउ जोन्स एकदम नीचे गिरा था और वहां से ऑलमोस्ट यहाँ रिकवरी हुई और रिकवरी के बाद 60 पॉइंट्स अप आया है ये। अगर मैं रिफ्रेश करूँ इस पेज को, क्योंकि फ्राइडे की क्लोजिंग देखिए किस तरीके से यूएस MARKET ने लॉस्ट ग्राउंड को मैं कहूँगा कवर किया यहाँ पे अच्छे से। देखिए 60 पॉइंट अप आया और नैस्डैक भी 70 पॉइंट्स अप आया। ये पॉजिटिविटी यूएस MARKET में देखने को मिली थी फ्राइडे को, जो कि कल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है ग्लोबल मार्केट्स के लिए। इसीलिए सुबह का जो वीडियो होता है उसमें हम जब एशियन मार्केट्स ओपन होती है तो उसका डाटा देते हैं, आठ सवा आठ बजे के आसपास वो वीडियो आपको मिल जाता है, उसको जरूर देखें क्योंकि वो एक डायरेक्शन दे देता है MARKET में। अब चलते हैं अगली न्यूज़ के ऊपर जो आठ बड़ी खबरों में है। अगली न्यूज़ हमारे पास जो है यहाँ पे पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज, ये बहुत ही खतरनाक, ये MARKET को हिलाने का दम रखते हैं कल की डेट में। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज, ढेर सारी कंपनी यहाँ पे पब्लिक सेक्टर की है, उनको जरूर देखें। आप कहोगे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, आप कहोगे यहाँ पे B H E L, N H P C, N T P C और उसके अलावा आपने देखा होगा power grid, Hindustan aeronautics limited, बहुत सारी companies, B P C L, H P C L, सब कोई भाई ये पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस सरकार ने एक बड़ी घोषणा जो की है वो MARKET को हिलाने का दम रखती है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि हमारा कोई भी ऐसा सेक्टर नहीं रहेगा जहां पे हम प्राइवेट प्लेयर्स को नहीं आने देंगे, ऐसा कोई सेक्टर नहीं रहेगा, हर जगह पे प्राइवेट प्लेयर्स इन्वाइट किए जाएंगे जिससे कंपटीशन बढ़ेगा, ग्रोथ बढ़ेगा। ये बड़ी खबर मुझे लगी यहाँ पे पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की, जो कि मार जो MARKET को हिलाने का दम रखती है कल की डेट में, क्योंकि बहुत सारी पब्लिक सेक्टर यूनिट्स और बड़े-बड़े इन्वेस्टर यहाँ पे एंट्री मारना चाहते हैं और उनकी एंट्री के लिए ये सरकार ने बहुत बड़ा डिसीजन लिया है पब्लिक सेक्टर। उसके अलावा डिफेंस स्टॉक की बात आती है, देखिए डिफेंस स्टॉक्स, जरा ध्यान दें इन स्टॉक्स पे। डिफेंस स्टॉक की जब हम बात कर रहे हैं, अब आप कहोगे कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं। देखिए डिफेंस स्टॉक्स में एफडीआई को यहाँ पे मंजूरी दे दी गई है, यानी कि ये पहले 49% का एफडीआई यहाँ पे था, फॉरेन डायरेक्ट Investment, अब इसको 74% कर दिया गया है। और इससे रिलेटेड जो खुशी की लहर है, मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो बना के बताया था कि बाबा कल्याणी जी जो कि भारत फोर्ज के एमडी हैं, उन्होंने सीधे ट्वीट कर दिया था कि भाई हम तो बहुत खुश हैं और हमारा सपना सच हो गया, क्योंकि यहाँ पे डिफेंस को मजबूत करना चाहते हैं और इंडिया इंपोर्टर ही नहीं बल्कि एक्सपोर्टर बनना चाहता है डिफेंस के ऊपर। और आज की डेट में अगर आप देखो बहुत सारी कंट्रीज डिफेंस के ऊपर बहुत पैसा कमाती है, चाहे वो फ्रांस हो, इंडिया राफेल खरीद रहा है वहाँ पे, वहाँ से, चाहे वो इसराइल हो, इंडिया वहाँ से बहुत सारे मिसाइल्स खरीदता है, चाहे रशिया हो, अमेरिका हो, ग्लोबल पावर आज की डेट में चाइना भी बहुत कंट्रीज को डिफेंस एक्सपोर्ट करता है, तो क्यों ना इंडिया भी डिफेंस एक्सपोर्ट करे, क्यों क्यों डिफेंस प्रोडक्ट जो है इंडिया इंपोर्ट ही करे, पहले अपने लिए भी बनाए और बाकी कंट्रीज के लिए भी बनाए। ये गवर्नमेंट का जो है आगे का फ्यूचर का प्लान है और इसीलिए डिफेंस स्टॉक्स में एफडीआई बहुत ही अच्छी बात है। इससे कौन से स्टॉक्स को फायदा होगा मैं ऑलरेडी आपको कवरेज दे चुका हूँ, जैसे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, और अगर आप देखें अगर प्लेन्स की बात आती है तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जैसे तेजस एंड ऑल ये सब वो बना रही है। उसके अलावा भारत फोर्ज, बी एम एल, बहुत सारी कंपनीज है, कोचिन शिपयार्ड और बहुत सारी कंपनी जो कि डिफेंस में काम करती है जैसे B D L, Bharat dynamics limited. तो इन स्टॉक्स को फायदा होने वाला है डिफेंस पे एफ डी आई। तो ये दो मेजर एरियाज डिफेंस पे एफ डी आई और पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज, ये बड़े एरियाज कल की डेट में रहने वाले हैं, यानी कि 18 मई को। अब चलते हैं अगले अपडेट के ऊपर जो हमारे पास है कोल इंडिया की मोनोपोली। जैसे कि आपको ऑलरेडी यहाँ पे सरकार ने कह दिया है कि हम भाई हर सेक्टर में प्राइवेट प्लेयर को इनवाइट करने वाले हैं, तो कोल इंडिया की मोनोपोली खत्म। कल की डेट में बहुत हलचल कोल इंडिया के शेयर में मच सकती है। अब बात आती है कोल इंडिया की मोनोपोली खत्म, अभी 50 ब्लॉक्स एलोकेट भी करने वाली है सरकार। तो मोनोपोली से मतलब क्या बीएसएनएल और एमटीएनएल की तरह कोल इंडिया की भी हालत खराब हो जाएगी? भाई जब प्राइवेट प्लेयर जहां पे आ जाते हैं, कंपटीशन है, अगर कोल इंडिया खुद कुछ नहीं कर पाया और उन प्राइवेट प्लेयर्स ही करने लग गए तो फिर कोल इंडिया की हालत वैसे ही हो जाएगी जैसे आज की डेट में बीएसएनएल और एमटीएनएल की हालत आप देख पा रहे हो। जैसे ही टेलीकॉम में प्राइवेट प्लेयर्स एग्रेसिवली आए, आज की डेट में भाई अंबानी का जियो और भारती एयरटेल, उसके अलावा वोडाफोन तो ऑलमोस्ट खत्म होने की कगार पे चल रहा है, लेकिन ये दो प्राइवेट प्लेयर्स ने सारा का सारा एरिया कब्जा कर लिया है और बीएसएनएल और एमटीएनएल जी मरे से हो चुके हैं। वही चीज़ कोल इंडिया में भी हो सकती है। वो आप कोल इंडिया अगर अच्छे से काम नहीं करेगा तो भाई ऐसा ही हाल इसका भी हो सकता है। अब अगले न्यूज के ऊपर आते हैं, जो बड़ी खबर है उसको देखिए। अब आप निफ्टी के टेक्निकल चार्ट में वीकनेस क्लियरली देखने को मिल रही है। अब आप कहोगे कैसी बातें कर रहे हो आप, निफ्टी के टेक्निकल चार्ट में वीकनेस आपको दिख रही है? डेफिनेटली बहुत वीकनेस निफ्टी के टेक्निकल चार्ट में आपको यकीन, यकीन नहीं होता तो मैं आपको लेके जाता हूँ देखिए स्टॉक की तरफ, निफ्टी के टेक्निकल चार्ट की तरफ। इसीलिए मैंने ये ओपन करके रखा हुआ है ताकि मैं यहाँ पे कवरेज कर पाऊँ। मैं ऑलरेडी आपको यहाँ पे पहले भी बता चुका हूँ कि निफ्टी के टेक्निकल चार्ट में मुझे वीकनेस दिख रही है, आपको दिखे ना दिखे। आप देखिए ये जंप करेक्शन जंप करेक्शन का काम चल रहा है यहाँ पे, और जो मुझे मैं कहूँ एक head and shoulder kind of pattern बनता हुआ दिख रहा है। निफ्टी अगर इन बॉटम पॉइंट्स को तोड़ता है 9100 से 9000 की रेंज में ये जो एरिया है इसको अगर तोड़ता है तो वीकनेस काफ़ी है। ऑलरेडी ये आपको लोअर हाई बना के दे चुका है, अब ये लोअर लो बनाने की कगार पे है। लोअर लो अगर बनाता है तो पेन आपके सामने। तो टेक्निकल चार्ट्स पे निफ्टी की वीकनेस आपको क्लियर कट दिख रही है। इसके लिए अभी कोई कहेगा आपको सपोर्ट रेंज निफ्टी इस रेंज में ट्रेड कर सकता है 9000 से लेके 9500 तक की, लेकिन वीकनेस अभी मौजूद है। अगर ऊपर जाना है तो भैया लेवल्स को क्रॉस करना पड़ेगा तभी ऊपर जा पाएगा। फिलहाल जो है वीकनेस आपको दिख रही है अभी करंट स्टेट के हिसाब से अगर बात करते हैं तो। अब अगले अपडेट की तरफ चलते हैं क्योंकि दो इंपॉर्टेंट खबरें और है। क्वार्टर फोर अर्निंग्स, जैसे कि आपको पता है आजकल रिजल्ट्स का सीजन है तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी आते जा रहे हैं। बहुत सारी कंपनीज के रिजल्ट्स मैं आपको डिटेल में बता बना के बताता भी हूँ वीडियोस बना के। और अभी देखते हैं कि और कौन सी कंपनीज है जिनके कल की डेट में रिजल्ट आ रहे हैं। तो ध्यान दीजिए कल 18 में है। बड़ा नाम अगर मैं देखूँ यहाँ पे एस्ट्राजेनेका, भारती एयरटेल का रिजल्ट कल की डेट में आने वाला है, ये बड़ा नाम है, ध्यान रखें। इसके अलावा और कौन से बड़े नाम है जिनके रिजल्ट आने वाले हैं, देखिए अगर मैं देखूं जो बड़े नाम है जो असर डाल सकते हैं उनकी बात करते हैं। भारती एयरटेल बड़ा शेयर है क्योंकि डेल्टा कॉर्प छोटा शेयर है, यूनिक शेयर है, लेकिन यहाँ पे छोटा शेयर जरूर है। लेकिन ये ग्लैक्सो फार्मा, ये भाई ये एक बड़ा नाम है। डॉक्टर लाल पैथलैब बड़ा नाम है, इसका भी रिजल्ट यहाँ पे आ रहा है। तो खासकर अभी इंपॉर्टेंट शेयर अगर मैं कहूँ तो मुझे दिखा है कोई भारती एयरटेल एक इंपॉर्टेंट शेयर है जिसका रिजल्ट आपको कल की डेट में देखने को मिलेगा भारती एयरटेल का। तो जरा ध्यान दें इसके ऊपर, भारती एयरटेल के ऊपर कल की डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है 18 मई 2020।
अब और देखते हैं और कौन सा ज़बरदस्त शेयर जो बड़ा शेयर यहाँ पे लग रहा है वो है आपका Torrent Power. Torrent Power Torrent Power का भी कल रिजल्ट है, तो ये इसके ऊपर भी ध्यान देना। उसके अलावा नाइनटीन्थ मई की बात करें तो बजाज फाइनेंस का भी रिजल्ट आने वाला है, एलटीआई का रिजल्ट है, ये बड़े शेयर्स हैं। ये बीएसई इंडिया से मैं डिटेल आपको निकाल के दिखा रहा हूँ, कई लोग पूछेंगे ना कहाँ से आप ये डिटेल दे, बीएसई इंडिया की वेबसाइट है। और अब देखते हैं अपनी आठवीं बड़ी खबर। आठवीं बड़ी खबर इसके ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो आपको क्रिएट करके बता चुका हूँ। रिलायंस इंडस्ट्रीज, रिलायंस इंडस्ट्रीज को नई इन्वेस्टमेंट मिली है 6600 करोड़ की, जो कि आपने देखा अटलांटिक इन्वेस्टमेंट से यहाँ से जो आई है और जो कि मार्केट को हिलाने का रिलायंस इंडस्ट्रीज अकेला मार्केट को हिला सकता है। इसीलिए यह आठ बड़ी खबरें हैं जो आपने देखी जो मार्केट को हिलाने का दम रखती है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आएगा। कल की डेट में अगर जो नोट करने वाली इन आठों को भी अगर मैं यहाँ पर शॉर्टलिस्ट करके दिखाऊं तो मुझे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें लगती है वो लगती है पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज वाली खबर और डिफेंस सेक्टर वाली खबर जो पॉजिटिविटी ला सकती है मार्केट में। चलिए वाइंड अप करता हूं। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करता जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.